तो फर्स्ट जून 2021 के Current Affairs, सबसे पहला Current Affairs है कि आपकी लास्ट ईयर की फिगर्स आ गई हैं जीडीपी की, और उसमें एक चीज क्लियरली जो आई है वो ये आई है कि आपकी पिछले साल जीडीपी 7.3% यानी कि माइनस सेवन पॉइंट थ्री परसेंट आपकी जीडीपी गिर गई है। अब सबसे पहले जीडीपी होता क्या है, फुल फॉर्म तो हमें पता ही है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, पर इस चीज को मेजर क्या करते हैं। देखो इंडिया के अंदर जितना भी वैल्यू में ट्रेड हुआ है तो उसमें मैन्युफैक्चरिंग भी आ गई, ठीक है, और आपकी अल्टीमेटली सेलिंग भी आ गई। इंडिया के अंदर कोई भी चीज जो बन के बिकी है, मतलब पहले बन बन के और बिकी है, उसे हमारी जीडीपी कहते हैं, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। इंडिया के अंदर टोटल कितने वैल्यू का ट्रेड हुआ है वो आपकी जीडीपी है। मतलब मैन्युफैक्चरिंग या सर्विसेज भी आ जाती हैं इसमें, ठीक है, जैसे आपका IT sector हो गया, होटल, रेस्टोरेंट, ये सारी चीजें होगी, ठीक है, वो सर्विसेज भी आ जाती हैं। तो सारी की सारी मतलब वैल्यू पैसे में कितना ट्रेड हुआ है वो जीडीपी होता है। तो लास्ट ईयर लॉकडाउन और उसके बाद जो कोविड का पूरा इम्पैक्ट पड़ा उस पर हमारी इंडस्ट्रीज और हर चीज के ऊपर भी इम्पैक्ट पड़ा है। लॉकडाउन हमेशा ही इम्पैक्ट डालते हैं। तो इसके कारण आपकी जीडीपी पिछले साल 7.3% से कम हो गई है। ये पहली बारी इंडिया की कॉन्ट्रैक्शन आई है जब से हमने लिबरलाइजेशन की है तब से तो खासकर, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा शौक है हमारी जो एज अ डेवलपिंग कंट्री की ग्रोथ है, क्योंकि हमारे आसपास की अगर हम कंट्रीज देखें ना बांग्लादेश में ये हुआ है ना चाइना में ये हुआ है, उन्होंने ये चीज़ संभाल ली, हमारी सरकार एक तरह से ये चीज़ें नहीं संभाल पाई है, क्योंकि बांग्लादेश और चाइना जैसी गवर्नमेंट तो संभाल गई है, तो हमारी कहीं ना कहीं गवर्नमेंट की कमी रही है कि हम नहीं संभाल पाए, ठीक है। तो इसमें एक और फिगर होती है जिसे कहते हैं ग्रॉस वैल्यू एडेड। ये ना जीडीपी से भी ज्यादा जरूरी होती है, जैसे सुना कम जाता है पर ये जीडीपी से ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे ग्रॉस वैल्यू एडेड इस फिगर को कहते हैं। ये ग्रॉस वैल्यू एडेड होती क्या है? देखो हर साल अब बिजनेस मतलब कितनी वैल्यू ट्रेड हुई है, वैल्यू तो ये भी हो सकता है कि इस साल एक रफ लगा के चलेंगे सौ रुपए का बिजनेस हुआ है, अगले साल एक सौ दस रुपए का बिजनेस हुआ है, हमें लगेगा कि दस रुपए बिजनेस बढ़ गया, पर हर साल महंगाई भी तो बढ़ती है, इन्फ्लेशन भी तो बढ़ती है।
तो एक्चुअली तुम पता कैसे करोगे कि तुम्हारी इकोनॉमी एक्चुअली ग्रो कर रही है या सिर्फ चीजों का दाम बढ़ रहा है? देखो अगर पिछले साल, लेट्स सपोज एक जनरल एग्जांपल लगा के चलते हैं, पिछले साल तुम एक बिस्किट का पैकेट खरीदने गए और बिस्किट का पैकेट दस रुपए का था, ठीक है। इस साल कहीं पे उस बिस्किट की फैक्ट्री में बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ गई है, उनकी सेल इतनी बढ़ गई है, वही बिस्किट का पैकेट अब बीस रुपए का हो गया। और पिछले साल भी उन्होंने दस पैकेट बेचे थे, इस साल भी उन्होंने दस पैकेट बेचे हैं। दिखने को तो ये लगेगा ना कि पिछले साल सौ रुपए का बिजनेस किया था और इस साल दो सौ रुपए का बिजनेस कर गए हैं, पर एक्चुअली में बनाई तो उन्होंने चीजें दस ही हैं। तो इकोनॉमी तो वहीं की वहीं खड़ी है ना, प्रोडक्शन में तो वहीं की वहीं खड़ी है, सिर्फ महंगाई बढ़ गई है। तो अगर हमें जी अगर हमने एक्चुअली देखना होता है कि जीडीपी में क्या सिर्फ महंगाई ही बढ़ रही है या एक्चुअली उसके अंदर प्रोडक्शन बढ़ रही है, उसके लिए एक अंदर फैक्टर देखा जाता है जिसे कहते हैं ग्रॉस वैल्यू एडेड। उसमें ये वाली फिगर्स देखी जाती हैं। मतलब हम करते क्या हैं कि इस साल भी जो प्राइस होगा उसे सेम पुराने वाले लेवल पे कंपेयर करके देखते हैं। अगर पुराने वाले लेवल पे कंपेयर किया और अगर फिगर सेम आई तो यानी कि एक्चुअली सिर्फ महंगाई बढ़ी है, फर्क कोई नहीं आया था। पर अगर यहीं पे मतलब पिछले साल की फिगर और हमने ये देखा कि यहाँ पे ये बारह भी बिक गए हैं, तो यहाँ पे दो पैकेट भी जो ज्यादा बिके हैं ना, वो वैल्यू ऐड हुई है, यानी कि कोई प्रोडक्शन बढ़ रही है। ये चीज बहुत जरूरी होती है किसी भी इकोनॉमी के ग्रो करने के लिए, क्योंकि इकोनॉमी जीडीपी तो तुम सिर्फ महंगाई से बड़ी दिखा सकते हो, जितनी महंगाई होगी उतनी अपने आप फिगर बड़ी दिखती है। इकोनॉमी में तुम पूरी डिटेल में पढ़ोगे, पर अभी एक जनरल आइडिया मिल गया ना आपको। तो ये क्योंकि बहुत ज्यादा डाउनफॉल पे गई, इसके कारण आपकी जीडीपी भी बहुत ज्यादा गिरी है। क्लियर है? अगला Current Affairs है लक्षद्वीप आइलैंड के बारे। तो लक्षद्वीप के आइलैंड हमने थोड़े दिन पहले पढ़े थे, यहाँ पे आज फिर पढ़ते हैं। देखो आपके दो चैनल्स हैं यहाँ पे, नाइन डिग्री और एट डिग्री, बाकी सारे लक्षद्वीप के आइलैंड्स और एक लक्षद्वीप का ही आइलैंड है मिनीकॉय। इन दोनों के बीच में जो ये पानी का चैनल पड़ गया, ये पानी का रास्ता पड़ता है जो नैरो रास्ता होता है, इसका नाम है नाइन डिग्री चैनल। और ये मिनीकॉय और यहाँ पे जो आपका आइलैंड पड़ता है वो है मालदीव्स के आइलैंड, ठीक है। तो लक्षद्वीप, क्योंकि मिनीकॉय भी लक्षद्वीप का हिस्सा है, लक्षद्वीप और मालदीव्स के बीच में जो पानी का चैनल पड़ता है उसे कहते हैं एट डिग्री चैनल। क्लियर है? इसमें कोई भी डाउट?
No sir.
ठीक है, ये थोड़े दिन पहले पढ़े थे। तो इसके साथ आज आपके एक और आर्टिकल कॉन्स्टिट्यूशन का पढ़ते हैं जिसके थ्रू आपकी ये पांच यूटीज के कानून मतलब बने हुए हैं। अंडमान एंड निकोबार, लक्षद्वीप, दादर एंड नगर हवेली, दमन एंड दीव। अब ये दोनों एक यूटी बना दी गई है, और एक आपकी पुडुचेरी। पुडुचेरी के लिए पहले कानून था, इसमें कुछ चेंजेस करके अब ये नई चीज आ गई है, वो मैं बताता हूँ। पहले आपके अंडमान, लक्षद्वीप, दादर एंड नगर हवेली, दमन एंड दीव, इसकी पावर है आपके प्रेसिडेंट के पास। प्रेसिडेंट इन एरियाज के लिए, इन एरियाज की पीस, प्रोग्रेस और गुड गवर्नमेंट के लिए कोई भी कानून बना सकता है। तो वही पावर इस टाइम लक्षद्वीप में यूज होने की बात हो रही है। बेसिकली अभी तो आपके जो लक्षद्वीप के एडमिनिस्ट्रेटर हैं आपके प्रफुल्ल खोड़ा पटेल, उन्होंने अपना जो भी कानून बनाया है, मतलब उन्होंने जो भी ये रेजोल्यूशन पास करना है, ऐसा नहीं है कि वो अभी अप्लाई हो गया है, क्योंकि जब तक प्रेसिडेंट नहीं साइन करेंगे उसके ऊपर तब तक वो कानून अप्लाई नहीं होता। तो अब प्रफुल्ल पटेल क्या करेंगे, इसे होम मिनिस्ट्री के पास भेजेंगे, जो यूनियन की मिनिस्ट्री होम होम अफेयर मिनिस्ट्री है, और वहां से वो प्रेसिडेंट के पास जाता होता है। तो आपके हर यूटी में कोई ना कोई एडमिनिस्ट्रेटर बैठा हुआ है, उसे कोई भी कानून बनाना है उसका अप्रूवल देने के लिए वो होम मिनिस्ट्री के पास भेजता है, और होम मिनिस्ट्री के बाद ये चीज जाती है प्रेसिडेंट के पास। और ये प्रेसिडेंट अल्टीमेटली अगर प्रेसिडेंट ने साइन कर दिए तब जाके इसका कानून माना जाता है। तो अब ये पूरे प्रोसेस में जाना है तो बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी इसलिए हुई हुई है क्योंकि उसमें कई बहुत सारे ऐसे कानून हैं जो लोग नहीं पसंद कर रहे। एक पहले पुडुचेरी भी इसका हिस्सा था, पर पुडुचेरी के लिए 239 ए के अलग का आर्टिकल बन गया था उसके बाद आपके उसमें। अब पुडुचेरी में उसमें क्या हुआ कि पुडुचेरी को एक लेजिस्लेचर मिल गई है, तो पुडुचेरी के ऊपर एक्चुअली प्रेसिडेंट की डायरेक्टली नहीं चलती है, और उसमें ये लिखा है कि प्रेसिडेंट अब पीस और प्रोग्रेस के लिए कानून नहीं बनाएगा जब आपकी लेजिस्लेचर काम कर रही है, पर प्रेसिडेंट तब बना सकता है जब आपकी लेजिस्लेचर या डिसॉल्व है या सस्पेंडेड है। ठीक है, क्लियर है? क्योंकि पुडुचेरी के अंदर अपनी खुद की अपनी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली बन गई है ना, स्टेट नहीं लेजिस्लेटिव असेंबली बन गई है। तो हर स्टेट के अंदर वैसे स्टेट बनाने के कानून वो स्टेट असेंबली के पास होते हैं। ठीक है, जैसे पंजाब अपने खुद कानून बनाना चाहे, हरियाणा अपने बनाना चाहे, हिमाचल अपने बनाना चाहे, यूपी अपने बनाना चाहे, बिहार अपने बनाना चाहे, हर स्टेट अपने कानून खुद बना सकती है।
इंडिया के अंदर तीन यूनियन टेरिटरीज हैं जिसमें लेजिस्लेटिव असेंबली भी दी है, और जहां पे लेजिस्लेटिव असेंबली आ जाती है वहां पे फिर सेंटर और प्रेसिडेंट की ऑब्वियसली पावर कम हो जाती है। एक पुडुचेरी है, एक दिल्ली है और एक जम्मू कश्मीर है। खैर जम्मू कश्मीर में इस टाइम फॉर्मेशन में नहीं आई, पर उसके लिए पॉइंट जरूर एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। तो यही चीजें यहाँ पे लिखी हुई हैं। इसके अलावा भी जो पार्लियामेंट के द्वारा भी कोई कानून पास किया गया, देखो जो पार्लियामेंट कानून पास करती है वो सारे इंडिया के ऊपर लागू होता है, पर इन यूनियन टेरिटरीज के रिगार्डिंग अगर पार्लियामेंट कोई भी कानून पास करती है तो वो कानून में कोई भी अगर चेंज करना है इन एरियाज के मुताबिक, वो प्रेसिडेंट करके वहां पे लागू कर सकता है, या लागू करने से इस टाइम के लिए रोक भी सकता है, ठीक है, कि ये कानून ना अप्लाई करो, चाहे वो पार्लियामेंट ने क्यों नहीं पास किया। इन यूनियन टेरिटरीज के रिगार्डिंग प्रेसिडेंट के साइन अलग से जरूरी हैं यहाँ पे अप्लाई करने के लिए कोई भी कानून। क्लियर है? तो तभी इस टाइम लक्षद्वीप का जो है वो आपके प्रेसिडेंट के पास जाएगा। नेक्स्ट है आपका 5G टेक्नोलॉजी। देखो 5G टेक्नोलॉजी क्या है, आपके एक्टर्स ऐसी न्यूज में आने के लिए जूही चावला ने दिल्ली हाई कोर्ट में पिटीशन डाली है कि 5G के साइड इफेक्ट पड़े जाए, पर वही है बस, ये सारी चीजें कहाँ से आ रही हैं वो मैं आपको बताता हूँ। एक आपने आजकल जैसे कई बार तूफान आ जाते हैं, कुछ आ जाता है, एक बहुत बड़ी जो र्यूमर इस चीजों के कारण फैला हुआ है कि दुनिया में 5G टेक्नोलॉजी, मतलब दो र्यूमर जो फैले हुए हैं, मिथ, ठीक है, र्यूमर ही है, असली नहीं है ये चीजें। एक तो कि ये जो 5G टेक्नोलॉजी आ रही है इसके कारण ये सारे तूफान पैदा हो रहे हैं, ये गलत है, इसका कुछ लेना देना नहीं है 5G टेक्नोलॉजी से, ठीक है। अभी तक तो 5G टेक्नोलॉजी लागू भी नहीं होनी शुरू हुई, ठीक है। दूसरी चीज जो है कि ये जो कोविड फैलता है ये वहां फैलता है जहां पे 5G टेक्नोलॉजी लागू होती है, वहां पे कोविड फैलना शुरू होता है। इसके चलते हुए क्या हुआ है, इंडिया में ना बहुत सारे रूरल एरिया में जहां 5G के अभी टावर टावर लगाए जा रहे थे, अभी ऑन भी नहीं किए गए हैं, टावर लगाए जा रहे थे, लोगों ने टावर उड़ा दिए हैं वो, ठीक है, टावर तोड़ दिए हैं वो, ठीक है, कि तूफान इससे आते हैं, ये चीजें इससे आती हैं, इससे। 5G टेक्नोलॉजी इतनी पावरफुल नहीं है कि ये आपके इतने बड़े सिस्टम्स को बदल के रख दे। 5G टेक्नोलॉजी बेसिकली जी होता क्या है, ये जनरेशन होता है। तो जितनी भी आपके मोबाइल की टेक्नोलॉजी में डेवलपमेंट हो रही है ना, उसे हमेशा एक जनरेशन का नाम दिया जाता है। जैसे 1G वो था कि जब आपने पहली बारी कॉल करने की फैसिलिटी दुनिया में डेवलप हुई थी कि मोबाइल से कॉल लगा सकते हो। 2G था हाँ कॉल और आपके एसएमएस, ये इसकी। टू जी था जब आपके लो इंटरनेट, पहली बारी कोई इंटरनेट जैसी चीज आई और आपके थ्रू मैसेज जो एमएमएस होते थे वो सेंड हो सकते थे, मल्टीमीडिया मैसेजेस, ठीक है, मतलब कोई वीडियो कोई फोटो ऐसी चीजें मैसेजेस के थ्रू सेंड होनी शुरू हुई। पर वही है, ये नेट बहुत स्लो था तो बहुत ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग था। फिर आया थ्री जी, थ्री जी ने इसी चीजों की स्पीड बढ़ा दी, ठीक है। उसके बाद आया फोर जी, फोर जी अब आपकी चीजों को ले गया है हंड्रेड नहीं हंड्रेड नहीं टेन, सॉरी टेन गीगाबाइट्स पर सेकंड तक की जो स्पीड है वो फोर जी में पॉसिबल है। अब जो फाइव जी आएगा ना उसमें हंड्रेड गीगाबाइट्स पर सेकंड की स्पीड पॉसिबल होगी। तो ये फाइव जी ऐसे मानो कि इतनी ज्यादा स्पीड होगी कि अभी तुमने लेट्स सपोज तुम ऑनलाइन मूवी देखने बैठे हो, तुमने अभी क्लिक किया है, वो मूवी पूरी बफर होके फोर के में तैयार होगी, कहीं पे भी पिक्सल नहीं फट रहे, कुछ नहीं फट रहा, बिल्कुल क्लियर इमेज हर पर्सन तक पहुंचेगी। वो फाइव जी टेक्नोलॉजी होगी। तो स्पीड बढ़ती जा रही है, ठीक है। इसमें ये सारी चीजें पॉसिबल है और यही चीजों के ऊपर ये डेवलपमेंट बढ़ती जाएगी, ठीक है। सॉरी, ये वन जीपीपीएस, ये हाँ ये मुझसे गलती हुई है, ये वन जीपीपीएस थी और यहाँ पे टेन जीपीपीएस है, ठीक है, क्लियर है। तो यही सारे पॉइंट यहाँ पे लिखे हैं। इसका सबसे बड़ा जो यूज आएगा वो आएगा इंटरनेट ऑफ थिंग्स की टेक्नोलॉजी में। इंटरनेट ऑफ थिंग्स क्या होता है?
सर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के उसमें यूज किया जाता है फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के उसमें।
इंटरनेट ऑफ थिंग्स होगा जहां पे आपकी सारी जो फिजिकल चीजें हैं, जैसे कार होगी, ट्रैफिक लाइट्स होगी, आपके मोबाइल फोन्स हो गए, ये सारी चीजें एक दूसरे से थ्रू इंटरनेट कम्युनिकेट कर पाएंगी। सारी चीजें एक दूसरे से इंटरनेट से जुड़ जाएंगी। तो इससे क्या होगा कि आपकी ह्यूमन इंटरफेरेंस कम होने से भी, मतलब ये सारी चीजें एक दूसरे से कोऑर्डिनेट कर पाएंगी। तो इसमें अगर हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जोड़ देंगे तो अपने आप इन चीजों को पता होगा कि कैसे कोऑर्डिनेट करना है, तुम्हारे पूरे दिन का प्रोग्राम कैसे है, तुम कैसे ट्रैवल करते हो, हर चीज पता होगी उन्हें। उसे कहते हैं इंटरनेट ऑफ थिंग्स। पर ये जो चीज है, ये सेकंड्स में जो डिसीजन मेकिंग मशीन्स को चाहिए, उसके लिए इंटरनेट बहुत तेज चाहिए, वो फाइव जी से ही हो पाएगा। फोर जी वो कैपेबिलिटी नहीं रखता कि आपकी उतनी तेजी से वो इंटरनेट दे पाए, ठीक है, वो फाइव जी से ही हो पाएगा।
क्लियर है? नेक्स्ट इज आपके कोल रिजर्व्स इंडिया में। बेसिकली आपके एक माइन में आग लग गई थी, पर हम एग्जाम के तौर पे पढ़ें तो इंडिया दुनिया का सेकंड फास्टेस्ट माइन माइनिंग करने वाला कंट्री है। 1774 से हम माइनिंग कर रहे हैं इंडिया में कोल की। इंडिया में भरमार है कोल की, फोर्थ लार्जेस्ट कोल रिजर्व है हमारे पास दुनिया का, पर हमें तब भी कोल बाहर से इंपोर्ट करवाना पड़ता है, खासकर कुकिंग कोल जो हमारे स्टील बनाने में यूज होता है। हमें इंपोर्ट क्यों करवाना पड़ता है? देखो जो इंडिया में कोल मिलता है हमारे थर्मल पावर प्लांट्स के लिए भी एक्चुअली हमें इंपोर्ट ही करवाना पड़ता है, क्योंकि हमारे पास जो कोल मिलता है ना उसकी क्वालिटी बहुत बुरी है। वो आपके धुआं और ऐश ज्यादा छोड़ता है और एनर्जी कम बनाता है, यानी कि आपको कोल ज्यादा चाहिए, एनर्जी कम बनेगी, और जितना हमारा कोल यूज भी होता है वो धुआं ज्यादा करता है। इसलिए हमें अपने स्टील प्लांट्स के लिए और आपके थर्मल पावर प्लांट्स के लिए अच्छा क्वालिटी का कोल बाहर से मंगवाना पड़ता है। इसीलिए हमारे हर साल इंपोर्ट्स बढ़ते जा रहे हैं। ठीक है, हम एक्सपोर्ट भी करते हैं, लो क्वालिटी जो हमारे पास कोल है वो एक्सपोर्ट भी करते हैं, पर ऑब्वियसली उसकी डिमांड कम है। ठीक है, इंडिया में सबसे ज्यादा कोल मिलता है आपके झारखंड, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, बिहार, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और मध्य प्रदेश की स्टेट्स में। ठीक है, और ये रहा उसका मैप भी, इंडिया में जहां जहां ये मिलता है। ठीक है, लिग्नाइट क्वालिटी जो अच्छी क्वालिटी का कोल माना जाता है वो इन एरियाज में मिलता है। और जो सारे भंडार हैं जो अभी हमने पढ़ा, ये देखो यही स्टेट्स में हमने पढ़ा, छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा, तेलंगाना, मध्य प्रदेश, यहाँ पे सबसे बड़े रिजर्व हैं। उसके बाद ये मेघालय जहाँ पे जैसे आज आग की न्यूज यही थी, और असम इन एरियाज में पाया जाता है। लिग्नाइट सबसे अच्छा कोल होता है, पर वो देखो उसके रिजर्व्स भी कम है और इतने बड़े एरिया में भी फिर होता क्या है, ऐसा है कि यहाँ पे पाया जाता है, पर उसके बाद बहुत सारा ना वेस्ट जाता होता है। ऐसा नहीं होता कि जितना भी तुम्हारा रिजर्व है सारा का सारा ही निकल आएगा, बहुत सारा वेस्ट भी जाता है, तो एक्चुअली सारा रिजर्व यूज भी नहीं हो पाता। इसी कारण हमारे लिग्नाइट बहुत ही कम है, इसलिए हमें ये बाहर से मंगवाना पड़ता है। पर ये जो लिग्नाइट लिखा है वो इसीलिए यहाँ पर लिखा है। ठीक है, ये सबसे अच्छा कोल ये माना जाता है। क्लियर है? तो ये थे आपके आज के Current Affairs. किसी भी Current Affairs में कोई भी डाउट हो तो पूछो, नहीं तो ये थे आपके आज के Current Affairs.